Hello guys, welcome back to my YouTube channel. और करता हूँ भाई आप सब बढ़िया होंगे। सो, आज हम जो गाड़ी देखने वाले हैं भाई वो है टाटा की एक अभी रिसेंटली लॉन्च कार है जिसका नाम है टाटा टियागो। ये स्पेशल टियागो है जो कि भाई एक सीएनजी के साथ आती है, अभी रिसेंटली लॉन्च हुई है। उसके आगे बात करेंगे, वीडियो को एंड तक देखना, ये उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन होने वाली है जो कि एक सीएनजी कार परचेस करना चाहते हैं। सो, पहले स्टार्ट कर लेते हैं की से। सो, कुछ इस तरीके की फ्लिप की आएगी जिसमें लॉक अनलॉक और फॉलो मी का फंक्शन आएगा। जैसे ही आप इसको प्रेस करेंगे तो इसकी लाइट्स ऑन हो जाएंगी, पार्किंग लाइट्स जो हैं। और दूसरी की जो मिलेगी वो आपको सेम फिजिकल की मिलेगी, ऐसी ना ही रिमोट की आएगी, खाली रिमोट की सिंगल मिलेगी। और आप बात करते हैं कार की। सो, जैसे कि ये एक्सटी वेरिएंट है तो आपको जो लाइट मिलेंगी वो reflector based halogen based light आएंगी, फॉग लैंप नहीं आएगी इस जगह। और ये है इसकी पियानो फिनिश में ग्रिल, टाटा का लोगो आएगा बड़ा सा। और ये है इसके रेडिएटर वेंट्स, और दूर से कुछ इस तरीके की लगती है। साइड में आ जाएं तो साइड में आपको स्टील व्हील्स का ऑप्शन आएगा, अलॉय नहीं आएंगे। व्हील कवर साथ में मिलेंगे क्योंकि एक्सटी वेरिएंट है, ये अपना थर्ड वेरिएंट है वैसे जिसमें आपको सीएनजी ऑप्शन आता है। और टायर साइज़ की बात करें तो एक सौ पचहत्तर पैंसठ आर चौदह चौदह इंची के स्टील व्हील्स का ऑप्शन आएगा। गुडईयर के टायर आते हैं, फ्रंट में डिस्क ब्रेक और रियर में ड्रम ब्रेक्स आएंगे। सेफ्टी की तो बात करनी ही नहीं क्योंकि सेफ्टी तो भाई आप लोगों को पता ही होगा कि सेफ्टी किस लेवल की है। फोर स्टार लेके आई थी गाड़ी और ग्लोबल एन कैप में A B S E B D सब चीज़ मिलेगा ही। और देख लो सी एन जी की बैजिंग और वोकल फॉर लोकल का बैजिंग कर रखी है। रियर में डीफॉगर वाइपर कुछ भी नहीं आएगा। स्पॉइलर के लिए छोटा सा टिप दे रखी है ये दोनों जगह पियानो फिनिश में, और हाई माउंट स्टॉप लैंप आएगी। और जैसे कि सुजुकी एस सी एन जी के नाम से बेचती है, टाटा ने अपना नया निकाला है i-cng के नाम से। टाटा का लोगो, टियागो की बैजिंग। पिछला वाला बूट जो है वो आपको फिजिकल की से ओपन करेगा, करना पड़ेगा। सो मैं एक बार ओपन करके दिखा देता हूँ। सो ये है इसका पंद्रह किलो का सिलेंडर। इसमें स्पेस की बात करें तो भाई स्पेस तो कुछ है ही नहीं, आप छोटा मोटा भी मुश्किल से ही कुछ रख पाएंगे। साइड में इसकी टूल किट वगैरह रखी हुई है और बूट का तो कुछ है ही नहीं। ये डोर हैंडल आएगा इसमें, आप यहाँ से बंद कर सकते हैं इसको। और दो रिवर्स पार्किंग सेंसर आएंगे बैक में, कैमरा नहीं आएगा। और ये इतना पार्ट हाईलाइट के लिए ब्लैक में कर रखा है। और ये हैं इसकी tail lamps, halogen based tail lamp आएंगी। ये है इंडिकेटर, ये है रिवर्स लाइट और ये अपना टेल लैम्प। और एक बार और पूरा लुक देख लीजिए। डोर हैंडल जो है अपने बॉडी कलर में आएंगे। और जैसे कि ओ आर वी एम देख रहे हैं, ये थर्ड वेरिएंट है तो इंडिकेटर आपको ओ आर वी एम पे आएगा, ये इंटरनली एडजस्ट हो जाते हैं। ऑटोमेटिक फोल्ड एंड फोल्ड नहीं मिलेंगे खाली इसमें। और एंटीना आपको रूफ पे फिजिकल एंटीना आएगा कोई।
हाँ हाँ।
और ये हैं इसके वाइपर्स। अब एक बार चलते हैं अंदर, अंदर देखते हैं किस तरीके का ऑप्शन है। सो, ये है dual tone trim, grey with black की शायद ट्रिम आएगी। ये है लॉक अनलॉक करने के लिए लीवर, सेंटर लॉकिंग का स्विच, पावर विंडो का स्विच। चारों दरवाजों में पावर विंडो आएगी, ऐसा नहीं मारुति जैसे करती है कि दो में दे दी दो में नहीं दी। सो, चार स्पीकर आएंगे म्यूज़िक सिस्टम में। और एक चीज़ और दिखा देता हूँ आपको, ये जो चीज़ है ये सेफ्टी का पूरा ध्यान रखा गया है। ये है एक फायर एक्सटिंग्विशर जो कि सीट के नीचे माउंटेड है। एक बार मैं आपको डिटेल में चेकआउट कराने के लिए कोशिश करता हूँ। सो, ये है इसका सेफ्टी के लिए फायर एक्सटिंग्विशर। कभी कोई अनफॉर्चुनेटली कुछ अगर होता है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। सेम फैब्रिक अपहोल्स्ट्री आएगी सीट्स पे, एडजस्टेबल हेडरेस्ट आएंगे फ्रंट सीट्स के और रियर फिक्स में आते हैं। और एक बार मैं सीट को एडजस्ट कर लेता हूँ, फिर उसके बाद बात करते हैं आगे की। सो डुअल टोन डैशबोर्ड्स आएगा, एक बार पूरा ओवरऑल लुक देख लीजिए। ग्लो बॉक्स की बात करें तो सॉफ्ट ओपनिंग के साथ ग्लो बॉक्स आता है। पेपर वर्क्स रखे हुए हैं, एक बार की को रख देते हैं साइड में, वरना ये आवाज़ कर रही है बहुत ज़्यादा। सो डिसेंट स्पेसेस टू कंपार्टमेंट के साथ आता है। एक बार मैं आपको कोशिश करता हूँ दिख जाए, देखिए इस तरीके से डुअल कंपार्टमेंट के साथ आता है। और ये है एक मल्टीमीडिया इन्फोटेनमेंट सिस्टम। ये स्क्रीन वगैरह नॉर्मल दिखाता है, ये जो आप बीच में देख रहे हैं, जब मैं ओपन करूँगा तो मैं आपको एक बार बता दूंगा। और ये टच बेस्ड है पूरा, ऐसा नहीं है कि चीप फील करता हो आपको। ये सीएनजी यहाँ से आप चेंज कम ज़्यादा कर सकते हैं, सीएनजी को पेट्रोल या स्विच कर सकते हैं। ये हैं इसी के मैनुअल ऑपरेशन। और ये है अंदर सर्कुलेशन और वो चेंज करने का। नीचे आपको ऑक्स का पोर्ट आएगा, एक चार्जिंग पोर्ट मिलेगा फुल साइज़ का, ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट और कुछ स्टोरेज स्पेस इस टाइम की रख रखी है। और ये है अपना फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन। सेंटर में आए तो सेंटर में दो कप होल्डर्स आएंगे, आर्मरेस्ट नहीं मिलेगी, एक बोतल होल्डर पीछे आ जाएगा। और आईआरवीएम की बात करें तो मैनुअल आईआरवीएम आएगा। और ये है वैनिटी मिरर नहीं मिलेगा इस पर, सनसेट पे टिकट होल्डर मिल जाएगा इस पे वैनिटी मिरर पे। और ये है डोर हैंडल्स, ये भाई चीप से फील हो रहे हैं थोड़े से, देखो किस तरीके से एकदम तेज़ी से जा रहे हैं। और सेंटर में रूफ पे लाइट्स आएगी, देखते हैं ये एलईडी है, सो एलईडी लाइट है। और सेंटर में हज़ार लाइट ऑन ऑफ करने का स्विच, दो एयरबैग आएंगे, एबीएस ईबीडी स्टैंडर्ड मिलेगा। और सेफ्टी तो आपको लोगों को पता ही है, मैं आपको सेफ्टी का क्या ही बताऊं।
सो रियर डोर कुछ इस तरीके से ओपन होता है। एक बोतल होल्डर आपको यहाँ पे मिलेगा, एक लीटर की आ पाएगी, बड़ी नहीं आ पाएगी। और ये है अपनी rear seats, bench folding features के साथ आएंगी, एडजस्टेबल हेडरेस्ट नहीं आएंगे। पीछे का चेकआउट करते हैं किस तरीके का स्पेस है। डोर को करते हैं बंद। सो थर्ड आपने सुनी ली होगी, थर्ड किस तरीके की है। और स्पेस देखिए, स्पेस ठीक है भाई। वो ये वाली जो ड्राइवर को ड्राइवर सीट है वो मेरे हाइट से एडजस्ट थी, अब इसको पीछे कर लिया तो भाई देखो इतना स्पेस बच रहा है। पाँच आठ पाँच नौ के बंदे आराम से आ जाएंगे, ठीक ही है। पर मिडल पैसेंजर कंफर्टेबल नहीं रहेगा, बच्चा ही आ पाएगा मुश्किल से इसमें ना। और सीट बेल्ट्स आपको three point seat belt rear में भी मिलेंगी। ग्रैब हैंडल आपको यहाँ भी आएंगे, एक ग्रैब हैंडल यहाँ पे, रियर में पार्सल ट्रे भी आएगी तो जो कि सिलेंडर को कवर कर देती है। अब चलते हैं इसकी ड्राइवर साइड डोर पे, वहाँ हम बात करते हैं फाइनली किस तरीके का। एक बार बंद कर देते हैं इसको। सो ये है ड्राइवर डोर का interior, dual tone same trim आएगी, चारों पावर विंडो के स्विच आएंगे। जो ड्राइवर साइड पावर विंडो है वो automatic up and automatic down function के साथ आएगी। और ये है कुछ यूटिलिटी स्पेस, एक बोतल आ जाएगी फिर अपनी 500 सौ एम एल वाली, ज़्यादा बड़ी नहीं आ पाएगी। और बिल्ड क्वालिटी तो ठीक ही है वैसे, ये वाला पार्ट तो सबका ज़्यादातर हल्का ही होता है। और ये है इसकी driver side seats, height adjustable seats नहीं है मिलेंगी आपको, फिक्स्ड मिलेंगी। और यहाँ से बैठ के कुछ इस तरीके का व्यू मिलता है। सो, ये है three spoke steering wheel, leather wrap नहीं आएगा। हॉर्न एक बार सुना देता हूँ मैं आपको, इस तरीके का हॉर्न है। और ये अपनी इंफोटेनमेंट को कंट्रोल करने के लिए स्विचेज है, स्टीयरिंग माउंटेड बटन्स। और ये है इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। एक बार ऑन कर लेते हैं, की को लगाते हैं, देखते हैं किस तरीके से ओपन होता है। की को प्लेस करते ही, प्लग करते ही आप देखिए वो एम आई डी कुछ ओपन हो जाती है। एक बार मैं ना इसको ओपन कर लेता हूँ, थोड़ा लॉक हो रखा है स्टीयरिंग। सो एक बार एसी ऑन हो गया, मैं इसको करता हूँ बंद। सो ओपन हो चुकी है इसकी M I D. Full swipe up meter के साथ आती है। ये मिलेगा आपको डिजिटल में आरपीएम मीटर, और ये है अपना पेट्रोल का इंडिकेटर, और ये है सीएनजी का इंडिकेटर। बीच में मल्टी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले आएगी जो कि स्पीड बताती है डिजिटल, कुछ वार्निंग लाइट्स बताती है। आपको इसको कंट्रोल करना हो तो आप यहाँ से कर सकते हैं। Trip A, trip B, odometer की रीडिंग बताती है। और एक बार यहाँ से चेक करके देखते हैं क्या क्या है।
बाकी इसमें और कुछ नहीं है बेसिक सा। और जो आप साइड में यहाँ देख पा रहे हैं ये सीएनजी के फ्यूल इंडिकेटर की वार्निंग, पेट्रोल की आपको यहाँ पे मिलेगी, दोनों अलग अलग दे रखे हैं। सीएनजी का जैसे ब्लिंक भी कर रहा है तो इस टाइम सीएनजी इसके अंदर है नहीं, और ये पेट्रोल का आपको अलग से है। ये ऑटोमेटिकली स्विच हो जाती है, और अगर आपको चेंज करना हो तो आप सीएनजी के बटन से यहाँ से भी कर सकते हैं। देखिए इस टाइम सीएनजी बंद हो जाएगी, सीएनजी यहाँ से सीएनजी मोड लिखा भी आता है, देखिए सीएनजी मोड एक्टिवेटेड, अगर प्रेस करेंगे तो सीएनजी ऑफ हो जाएगी, आवाज़ भी करती है। और एक बार देखते हैं इसके अंदर क्या है इंफोटेनमेंट के अंदर। खाली ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिलेगी आपको, फ़ोन उठाने फ़ोन काटने का ऑप्शन आएगा, और बाकी इसके अंदर कुछ भी नहीं है। स्टीयरिंग एडजस्टमेंट की बात करें तो आपको खाली टिल्ट मिलता है, टेलीस्कोपिक नहीं आएगा। और ये ये हैं इसके वाइपर्स के कंट्रोल्स, और ये हैं इसके हेडलैम्प्स के कंट्रोल। आप यहाँ से हेडलैम्प्स को इसको एडजस्ट कर सकते हैं, इसकी इसके फोकस को चेंज कर सकते हैं। अब चलते हैं इसके इंजन बे में, वहाँ बात करते हैं इसके इंजन एंड परफॉर्मेंस की कि ये क्या क्या ऑफर करती है। यहाँ से आप पुल करेंगे तो इंजन बे ओपन हो जाएगा। और एक चीज़ भूल गए थे तो ये है इसके इंटरनल एडजस्टमेंट ORVM को करने के लिए। सो एक बार इंजन ओपन करते हैं। सो ये है इसका 1.2 लीटर का three cylinder Revotron petrol engine CNG के साथ आता है। पावर की बात करें तो 72 bhp की पावर मिलेगी सीएनजी के साथ, और 95 Nm का टॉर्क मिलेगा। सो ये है इसका 1.2 लीटर का रेवोट्रॉन टाटा का three cylinder naturally aspirated petrol engine. Average की सीएनजी में बात करें तो जो कंपनी क्लेम कर रही है वो 35 के केजी पर किलोमीटर की क्लेम कर रही है। अब रियल लाइफ में कितनी होती है या किसी ने अभी खरीदी है रिसेंटली तो कमेंट सेक्शन में बता देना। और ये तो एक्सटी वेरिएंट था, इससे नीचे भी वेरिएंट्स आते हैं, एक एक्सएम में भी सीएनजी आती है, अगर वो भी चेकआउट करना है या वो देखने हैं उसके प्राइस वगैरह कितने हैं वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप डिस्क्रिप्शन चेकआउट कर सकते हैं। सो ये थी टाटा टियागो की सीएनजी का वीडियो। सो वीडियो कैसी लगी वीडियो कमेंट में बता देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और ऐसे ही टाटा की गाड़ियों को सपोर्ट करते रहिए, टाटा और नई इनोवेशन करता रहेगा। So thank you, bye bye.